Part 2 की शुरुआत कैटनिस से होती है। फिनिक उससे बताता है कि उसकी गर्लफ्रेंड एनी को कैपिटल प्रेसिडेंट ने बंदी बना लिया है। यहाँ डिस्ट्रिक्ट 13 का सिक्योरिटी हेड बॉक्स बताता है कि उन्हें काफी सालों की मेहनत से डिस्ट्रिक्ट 12 के अंदर अंडरग्राउंड शेल्टर तैयार किया है, जहां वो जंग की भरपूर तैयारी कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने काफी वेपन्स और सोल्जर्स जुटा लिए हैं, फिर भी कैपिटल से आमने सामने की लड़ाई लड़ने के लिए उन्हें और तैयारियां करनी होंगी। यहाँ डिस्ट्रिक्ट 13 की प्रेसिडेंट कैटनिस से कहती है कि वो रिवोल्ट का उभरता चेहरा है और उन्हें सारे डिस्ट्रिक्ट को कैपिटल के अगेंस्ट एकजुट करना होगा, जिसमें कैटनिस अहम भूमिका निभा सकती है। आगे की सीन्स में हम देखते हैं कि कैटनिस डिस्ट्रिक्ट 13 की प्रेसिडेंट के कहने पर बाकी डिस्ट्रिक्ट की हालत देखने आती है। उसे बहुत बुरा लगता है। वो अपनी माँ और बहन से भी मिलती है। रात को डिनर के वक्त कुछ अनएक्सपेक्टेड होता है। कैटनिस देखती है कि पीटा कैपिटल के प्रेसिडेंट के सपोर्ट में आकर के रिवोल्ट रोकने की बात करता है। वो कहता है कि लड़ाई नहीं रुकी तो मासूमों की जान जाएगी। डिस्ट्रिक्ट 13 के लोग पीटा को गद्दार मानने लगते हैं, पर कैटनिस को पता होता है कि पीटा किसी दबाव या मजबूरी में ऐसा बोल रहा है, इसलिए वो नहीं रुकती। अब जनता को जगाने के लिए कैटनिस को स्पेशल अटायर दिया जाता है, जो कि मॉकिंगजे पर बेस्ड था। साथ ही उसे स्पेशलाइज्ड वेपन भी दिए जाते हैं। इन सबके साथ कैटनिस को हर डिस्ट्रिक्ट में घूम घूम के लोगों में जोश भरना था, जिसका ब्रॉडकास्ट लाइव टीवी पर भी हो रहा था। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट 8 के टूर के दौरान कैटनिस की मुलाकात क्रेसिडिया और उसके दोस्तों से होती है, जो आगे चल करके लड़ाई में अहम भूमिका निभाने वाले थे। खास बात ये थी कि क्रेसिडिया और उसके साथी कैपिटल की तरफ थे, पर कैटनिस के जज्बे से इंप्रेस्ड होकर के वो भी उसका साथ देने से खुद को रोक नहीं पाए। डिस्ट्रिक्ट 8 में घुसते ही चारों तरफ अफरा तफरी और बर्बादी का मंजर था। कैपिटल के प्रेसिडेंट ने पहले ही बॉम्बर तैयार रखे थे ताकि कैटनिस और वहां के लोग मारे जाए। इसके बाद कैटनिस अपने खास बो और एरो की हेल्प से प्रेसिडेंट का प्लान फ्लॉप करने की कोशिश करती है, जिसके बाद बॉम्ब पॉपुलेटेड एरियाज में गिरते हैं और तबाही मच जाती है। कई घर बर्बाद हो जाते हैं। कैटनिस लाइव टीवी पे कैपिटल के प्रेसिडेंट को चेतावनी देती है कि उसे अपने किए का खामियाजा भुगतना होगा। इसके बाद और डिस्ट्रिक्ट्स में आक्रोश की लहर बढ़ जाती है। कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के लोग पीस कीपर्स पर भारी पड़ते हैं तो कुछ कैपिटल के हाइड्रो पावर प्लांट को बर्बाद कर देते हैं, जिससे कैपिटल का रडार डिफेंस सिस्टम बंद पड़ जाता है। आगे हम देखते हैं कि कैपिटल प्रेसिडेंट पीटा के जरिए रेबल रोकने का एक और मैसेज भेजता है। वीडियो में पीटा की हालत पहले से बदतर दिख रही थी। अब कैटनिस को पक्का यकीन हो चला था कि पीटा मुसीबत में है और उसे जबरदस्ती ये सब बुलवाया जा रहा है। पीटा को कोई आइडिया नहीं था कैपिटल के बाहर क्या चल रहा है, क्योंकि उसे तो प्रेसिडेंट ने बंदी बना के रखा था। इसी बीच बीटे ब्रॉडकास्ट सिस्टम हैक करके उसे कैपिटल के बाहर का नजारा दिखा देता है। पीटा कहता है कि वो आ रहे हैं और उतने में उसका सिग्नल डिस्कनेक्ट हो जाता है। पीटा यहाँ उन्हें कैपिटल के बॉम्बर्स की आने की चेतावनी देता था। उन्हें लगता है कि कैपिटल का प्रेसिडेंट उनकी एग्जैक्ट लोकेशन जानता है, इसलिए डिस्ट्रिक्ट 13 की प्रेसिडेंट भी बॉम्बर्स के अगेंस्ट एयर स्ट्राइक की तैयारी करने का ऑर्डर देती है। पर फिर उन्हें समझ आता है कि कैपिटल प्रेसिडेंट को अब भी उनकी एग्जैक्ट लोकेशन का सही अंदाजा नहीं है, इसलिए वो अपने वेपन्स को वेस्ट किए बिना ऑर्डर्स वापस लेकर उनके अगले कदम को ऑब्जर्व करने लगती है। इसके बाद जब कैपिटल बॉम्बर्स वहां आते हैं तब उनके शेल्टर को कुछ भी नुकसान नहीं होता। अब ये लोग पीटा और जोआना एंड और सारे बंधक बने लोगों को रेस्क्यू करने का प्लान करते हैं। उन्हें लगता है कि कैपिटल का रडार बंद है तो ये सही समय है। इसके बाद गेल और बाकी लोग पीटा और बाकियों को चुराने जाते हैं। तभी कैटनिस प्रेसिडेंट का ध्यान भटकाते हुए कहती है कि अगर वो सबको छोड़ देगा तो वो भी अपनी तरफ से लड़ाई बंद कर देगी। प्रेसिडेंट कहता है कि उसे पता है कैटनिस के साथ ही बाकी लोगों को छुड़ाने आए हैं और वो उसे बेवकूफ बना रही है और वीडियो कॉल डिस्कनेक्ट कर देता है। असल में ये कैपिटल प्रेसिडेंट की चाल थी। उन्होंने रडार सिस्टम पहले रिस्टोर कर लिया था, पर उन्हें जाल में फंसाने के लिए बंद होने का नाटक किया। इसके बाद कैटनिस को लगता है कि गेल पकड़ा गया है, इसलिए वो बहुत रोती है। पर यहाँ एक सरप्राइजिंग चीज होती है। प्रेसिडेंट गेल जोआना एनी पीटा सबको ही छोड़ देता है, किसी को भी बंदी नहीं बनाता। कैटनिस को समझ नहीं आता कि आखिरकार कैपिटल प्रेसिडेंट ने सबको बिना नुकसान पहुंचाए कैसे छोड़ दिया। तभी पीटा उस पर अटैक करता है। तभी बॉक्स उसे बेहोश करके कैटनिस को बचा लेता है। होश में आने पर कैटनिस को पता चलता है कि कैपिटल प्रेसिडेंट ने पीटा और बाकियों के दिमाग को मैनिपुलेट किया है, वो सब अनस्टेबल है और कैटनिस को खतरा समझते हैं, इसलिए पीटा ने उस पर हमला किया था। और ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाती है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको मेरी Hunger Games Part 3 movie की एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। और अगर आपको मेरी हंगर गेम्स मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाना ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि मुझे ऐसी ही मोटिवेशन मिलती रहे और मैं आप सबके लिए अच्छी से अच्छी वीडियोस लाता रहूं।